Hello friends, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, मेरा नाम है पृथ्वीराज वर्मा और आप देख रहे हैं simple Ayurveda. दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आप सभी को मेरे वीडियोस बहुत पसंद आ रहे हैं। आप सभी मुझे मेरे वीडियो पर बहुत ज़्यादा लाइक्स, कमेंट्स दे रहे हैं। आपका अगर यूं ही मुझे प्यार मिलता रहा तो मैं आपको अच्छे से अच्छे business idea है वो आगे भविष्य के अंदर सिखाता रहूंगा और कंप्लीट जो टोटल जानकारी है वो देने की मैं आपको कोशिश करूंगा। क्योंकि आप जब भी हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करते हैं, हमें लाइक करते हैं और कमेंट करते हैं तथा शेयर करते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा हौसला मिलता है, ताकि हम आपके लिए, मुझे ये लगता है कि मैं आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा कड़ी मेहनत करके आपको ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लाने की कोशिश करूं। तो दोस्तों, आज तक जितने भी मैंने वीडियो बनाए हैं उन सभी प्रोडक्ट का मैंने आपको फ्री में फॉर्मुलेशन दिया है। तो आज हमारे पास एक ऐसा प्रोडक्ट है, हालांकि जिसका फॉर्मुलेशन आपको परचेज करना पड़ेगा क्योंकि इसका फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर्मुलेशन नहीं है, लेकिन प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा डिमांड वाला है। अगर मैं राजस्थान की बात करूं तो राजस्थान में इस प्रोडक्ट की आज भी बहुत ज़्यादा डिमांड है और बहुत अच्छे से ये मार्केट में सेल हो जाता है। इसके ऊपर कोई भी ब्रांड है वो इसके ऊपर मैटर नहीं करता, चाहे ब्रांड हो चाहे ना हो, उससे कोई मैटर नहीं करता। आप इसको लूज के अंदर भी सेल कर सकते हैं और अच्छा खासा जो महीने का इनकम है वो आप अर्जित कर सकते हैं। लेकिन इसके अंदर आपको थोड़ा सा ट्रेनिंग पहले लेना होगा और आपको फॉर्मुलेशन भी पहले लेकर सब चीजें सीखनी, इसको सीखना आपको अच्छे से होगा, क्योंकि इसके अंदर आप गलती नहीं कर सकते। अगर आप गलती करेंगे तो आपको मोटा घाटा लग सकता है। अगर आपका माल खराब हो जाता है तो फिर वो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। और इसके अंदर एक बेनिफिट आपका ये भी रहेगा, अगर आपने कोई भी माल बनाया, जैसे जितना भी आपने बनाया होगा, अगर वो खराब भी हो जाता है तो उसको आप दोबारा यूज भी कर सकते हैं। तो आज का जो हमारा वीडियो है वो है nirol sabun के टॉपिक के ऊपर। nirol sabun आपने मार्केट में देखा होगा कभी, पीले कलर के अंदर साबुन आता है इस तरीके का, ये आप देख सकते हैं, ये nirol sabun है। ये पीला कलर आता है, ब्राउन आता है, ब्लैक आता है, ये कई टाइप के होते हैं। यानी कि इसके अंदर जैसा भी आप ऑयल यूज कर रहे हैं ये उसी कलर के अंदर आपका ये बन जाता है, इसके अंदर कलर वगैरह ऐड नहीं होता है। तो ये जो साबुन है दोस्तों, इसका बहुत ही इंडिया के अंदर अच्छा खासा मार्केट है, क्योंकि पुराने टाइम से ये बिक रहा है और ये मतलब सफाई के अंदर एक नंबर साबुन होता है। और आज भी जो हमारे बुजुर्ग हैं वो इस साबुन को सॉलिड साबुन मानते हैं, एक नंबर साबुन इसी को ही मानते हैं। वो और कोई भी साबुन है वो परचेज नहीं करते। अगर उनको ये साबुन दिख जाए तो वो यही साबुन मार्केट से परचेज करते हैं। तो दोस्तों, इस साबुन को बनाने का कंप्लीट प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो के अंदर दिखाऊंगा। हालांकि फॉर्मुलेशन मैं आपको इसका है वो नहीं दे पाऊंगा, फॉर्मुलेशन आपको पेड रहेगा। आप पांच सौ रुपये लगा करके फॉर्मुलेशन मुझसे ले सकते हैं इस साबुन बनाने का। और इसका जो किट है वो भी हमारे पास उपलब्ध हो जाएगा अगर आप डेमो किट लेना चाहते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर बहुत सारे लोगों के कमेंट आते हैं, फोन आते हैं कि सर आप जो किट दे रहे हैं उसके अंदर हम कमाई कितनी करें। दोस्तों, मैं कमाई करने के लिए यहाँ पर आपको किट नहीं दे रहा हूं, मैं आपको सीखने के लिए, डेमो करने के लिए यहाँ पर आपको किट दे रहा हूं, ताकि आप मटेरियल कहीं ज़्यादा मात्रा के अंदर मटेरियल आप ले लो और आपको बाद में बनाना ही ना आए तो फिर वो बेकार हो जाए आपका पैसा। तो इसलिए हम आपको पाँच चार किलो का एक एक डेमो किट दे रहे हैं, जिससे आप ये साबुन कोई भी आप प्रोडक्ट है वो घर पे बना के पहले आप सीख सकते हैं, उसके बाद में आप अपना बिज़नेस स्टार्ट है वो कर सकते हैं। दोस्तों आज का वीडियो है, हो सकता है वो आधे घंटे तक का बड़ा हो जाए, लेकिन आपको जानकारी बहुत अच्छी मिलेगी आज के इस वीडियो के अंदर। तो दोस्तों इसके अंदर जो ज्यादा मटेरियल है वो नहीं लगता, चार से पांच आइटम इसके अंदर लगते हैं और जो कि आप इसको घर से भी थोड़ा बहुत स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आप छोटे लेवल पे करना चाहें तो कर सकते हैं। आपको छोटे लेवल पे कम से कम इसके ऊपर सौ डेढ़ सौ के जी का बैच आपको बनाना पड़ेगा। इससे अगर कम में बनाओगे आप तो थोड़ा क्वालिटी के अंदर डाउन ये हो सकता है और आपका रेट भी ज्यादा आ सकता है। तो दोस्तों ये जो इसकी कॉस्टिंग की बात करें तो ये साबुन है वो 35 से 40 रुपए के बीच में बन जाता है। अलग अलग एरिया के हिसाब से ट्रांसपोर्टेशन और मटेरियल के प्राइस के हिसाब से इनका रेट आता है। तो 35 से 40 रुपए में बनता है। और मार्केट के अंदर ये अगर होलसेल की बात करें तो 50 रुपए से लेकर 60 रुपए के बीच में ये होलसेल होता है। और अगर रिटेल की बात करें तो 70 रुपए से 80 रुपए के बीच में ये रिटेल होता है। क्वालिटी के ऊपर ये डिपेंड होता है और इसको पैक करने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों इस साबुन को निरोल भी बोलते हैं मार्केट के अंदर और ऑयल का भी साबुन बोलते हैं, कच्चा साबुन भी बोलते हैं। मतलब इंडिया के अंदर अलग अलग नाम है अलग अलग मार्केट के हिसाब से। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं ये साबुन हम घर पे कैसे बना सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले दिखाऊंगा factory का वीडियो और उसके बाद में मैं आपको घर पे इसको बना के दिखाऊंगा। चार पांच किलो तक हम बनाएंगे और उसके बाद में आपको मैं समझाऊंगा कि आप घर पे इसको किस तरीके से बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को और देखते हैं कंप्लीट जानकारी।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये factory का व्यू है। इस प्रकार से ये साबुन इस एक बड़ी सी कढ़ाई के अंदर पक रहा है और ये लगभग एक दिन तक पकाने के बाद में ये जो आप इधर देख रहे हैं इसका ये कटर वगैरह लगे हुए हैं यहाँ पर, इससे साबुन कट होता है। और लगभग ये एक दिन पकने के बाद में और इधर की साइड में जो ये आप संचे देख रहे हैं इन सांचों में ये निकाल लिया जाता है और इनके अंदर ये दो दिन तक रखा जाता है। उसके बाद में इसको बाहर निकाल के और जो आपने ये कटर देखा था उस कटर से इसको काट लिया जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस प्रकार से पूरे दिन इसको एक दिन तक पकाना पड़ता है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और हम बना के इसको देखते हैं दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पर हमने एक छोटा सा सेटअप लगा लिया है और दो छोटे छोटी हमने यहाँ पर कढ़ाई ली है। तो इसको हम प्रोसेस करेंगे। तो मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस इसमें दिखा दूंगा, लेकिन अगर आपको इसका फॉर्मुलेशन चाहिए तो आपको पाँच सौ रुपये पे करने होंगे। अगर आपको इसका किट लेना है तो किट आपको इसका मिलेगा दो हज़ार रुपये के अंदर, जिसको आप घर पे बना करके सीख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों अपने को सबसे पहले गैस को जो है ऑन करना पड़ेगा और मैंने यहाँ पर गैस को ऑन कर लिया है। तो ये आप देख रहे हैं दोस्तों, इनका मैं प्रोडक्ट का आपको टोटली यहाँ पर नाम बता दूंगा। तो यहाँ पर हम ले रहे हैं सबसे पहले जो हमारा caustic soda है वो हम लेंगे। तो caustic soda हमें सबसे जो इसके अंदर ज़रूरी मटेरियल होता है, कास्टिक सोडे के बिना जो हमारा कोई भी साबुन है वो नहीं बन पाता है। तो यहाँ पर हम लेंगे caustic soda.
तो caustic soda लेने के बाद में हम इसके अंदर डालने वाले हैं पानी, जो कि घर का पानी हो, मीठा पानी हो, यानी खारा पानी नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर हम इसके अंदर बाद में पानी डाल रहे हैं और इसको पानी डालने के बाद में इसको हमें गर्म करना है और इसके अंदर और भी आगे का जो मिश्रण है वो मैं आपको यहाँ पर बताता जाऊँगा। तो दोस्तों ये जो कंप्लीट प्रोसेस है इसके अंदर करीब एक घंटा लगेगा, लेकिन मैं वीडियो को बीच बीच में थोड़ा सा फास्ट कर दूंगा और बीच बीच में कट कर दूंगा, जिससे कि हमारा थोड़ा टाइम बचेगा। तो दूसरी जो कढ़ाई आप देख रहे हैं उसके अंदर हम लेंगे ऑयल्स। तो यहाँ पर हमें दो या तीन से ऑयल का मिश्रण करना होता है। आप दो ऑयल का भी मिश्रण कर सकते हैं। एक इसके अंदर होता है हार्ड ऑयल और एक होता है सॉफ्ट ऑयल। तो दोनों का मिश्रण आपको करना पड़ेगा अपने एरिया के हिसाब से, अपने मौसम के हिसाब से, आपके वहाँ का जो वेदर होगा उसके हिसाब से। तो जो ये आप देख रहे हैं पहले वाला ऑयल, ये है acid oil, groundnut acid oil बोल सकते हैं आप इसको, या फिर कॉटन सीड एसिड ऑयल होता है। मतलब बहुत प्रकार के मार्केट में आपको एसिड ऑयल मिल जाते हैं, जो कि आपको सत्तर रुपये किलो, पैंसठ रुपये किलो, साठ रुपये किलो के आसपास मिल जाता है। तो यहाँ पर हम एसिड ऑयल लेंगे। तो एक बोतल में हमने एसिड ऑयल ले लिया है और दूसरी बोतल में भी हमारा एसिड ऑयल है, वो भी हम मिक्स कर रहे हैं। आप यहाँ पर अलग अलग तरीके का एसिड ऑयल है वो भी यूज़ कर सकते हैं, जैसी आप क्वालिटी बनाना चाहो उस तरीके का। तो ये आप जो देख रहे हैं नेक्स्ट जो हमारे पास बोतल है इसके अंदर है हमारे पास पाम फैटी, जो कि आप देख रहे हैं ये हमने इसके अंदर पाम फैटी डाला है। तो ये पाम फैटी होता है और एक इसके अंदर आता है सीपीयू करके, जो कि थोड़ा येलो कलर के अंदर जो ऑयल होता है वो होता है। तो वो भी आप पाम फैटी के अंदर मिक्स करके डाल सकते हैं अगर आपको साबुन को येलो बनाना है तो। वो ऑयल का ही कलर येलो होता है, जिसको हमारी भाषा में सीपीयू बोलते हैं, वो भी आप इसके अंदर डाल सकते हैं। तो अभी हमें दोनों कढ़ाइयों को गर्म करना है यहाँ पर, और जो हमारा कास्टिक सोडे वाली जो कढ़ाई है बड़ी वाली, उसी के अंदर हम साबुन बनाएंगे। तो उसके अंदर हमें एक मटेरियल और अभी डालना होगा, तो जिसका नाम है सोडियम सिलिकेट, जो कि लिक्विड के अंदर आपको लेना है। तो आप समझ रहे हैं, एक छोटी कढ़ाई है उसके अंदर हमारे जितने भी ऑयल्स हैं वो गर्म होंगे, यानी उसको हीट करना है। और जो बड़ी वाली कढ़ाई है हमारी, उसके अंदर हमें पानी, कास्टिक सोडा और सोडियम सिलिकेट को यहाँ पर मिश्रण इन तीनों का करना है। और जो हमारी छोटी वाली कढ़ाई है उसके अंदर से हमें तीन से चार ऑयल है वो मिक्स करेंगे, जो कि सीपीयू हो गया, पाम फैटी हो गया, ग्राउंडनट एसिड ऑयल हो गया, या फिर कॉटन सीड्स ऑयल हो गया। आप कोई भी उसके अंदर ऑयल यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, ये हो गया हमारा सोडियम सिलिकेट, जो कि हम कास्टिक सोडा के लई जो हमने लई बनाई थी उसी के अंदर हम इसको हीट करेंगे और अच्छे से इनको मिक्स करेंगे। तो दोनों कढ़ाई को हमें अलग अलग हीट करना है, अलग अलग मिक्स करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक ध्यान रखना है कि आप सरसों का तेल है वो इसमें यूज़ नहीं कर सकते, यानी कैस्ट्रल ऑयल आप इसके अंदर यूज़ नहीं कर सकते।
तो ये देखिए, हमने दो बोतल यहाँ पर सोडियम सिलिकेट की इसके अंदर डाल दी है। तो सोडियम सिलिकेट का काम होता है दोस्तों साबुन को बाइंड करना, यानी उसको आकार के अंदर बाइंड करके रखना और उसका वेट भी थोड़ा ये बढ़ा देता है। तो सोडियम सिलिकेट के बिना हमारा जो साबुन बनेगा वो बाइंड नहीं हो पाएगा, तो इसलिए उसको बाइंड करने के लिए हमने यहाँ पर सोडियम सिलिकेट का यूज किया है। और कास्टिक सोडा आप सभी जानते ही हैं कि वो मेल काटने के लिए होता है, तथा जिस ऑयल के अंदर हम मिक्स करते हैं कास्टिक सोडे को, उसका रिएक्शन होकर उस ऑयल को ये जमा देता है, यानी साबुन का आकार देता है और खुशबू भी अच्छी बन जाती है ऑयल के साथ कास्टिक सोडा को मिक्स करने के बाद में। तो इसको आपको थोड़ा सावधानी से करना है क्योंकि ये हार्मफुल भी होता है। हमने थोड़ा यहाँ पर वीडियो को कट किया है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा जो ऑयल है वो पूरा गर्म हो चुका है और हमारा जो कास्टिक सोडे की जो हमने लई बनाई थी वो भी हमारी हीट हो चुकी है। तो अब हमें करना क्या है कि जो हमारा जो ऑयल है, जो ऑयल वाला मिश्रण है, उसको कास्टिक वाले मिश्रण के अंदर हमें धीरे धीरे करके डालना है और इसको अच्छे से मिलाते भी जाना है। तो जैसे ही आप इसके अंदर डालोगे तो आपकी जो कढ़ाई है वो थोड़ी उफान पे भी आएगी, ये मटेरियल आपका बाहर भी निकल सकता है, तो इसलिए आपको कढ़ाई थोड़ी बड़ी रखनी होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इनका रिएक्शन भी आप देख सकते हैं लाइव। तो इसको आपको अच्छे से मिक्स करते रहना है और हाथों को अपने बचा के रखना है क्योंकि ये दोनों जो मिश्रण है वो ज़्यादा हीट है। तो ये देखिए, ये कढ़ाई है वो उफान पे आएगी और यहाँ पर थोड़ी देर पकाने के बाद में हमारा साबुन रेडी होगा। तो वो कंप्लीट प्रोसेस हम देखेंगे और लास्ट के अंदर हमें साबुन काट के और उसका यूज़ करके भी देखेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमने कोई भी जो फोमिंग है यानी झाग के लिए हमने यहाँ पर कुछ भी ऐड नहीं किया है। इसका जितना भी झाग बनेगा वो नेचुरल बनेगा, इन ऑयल और कास्टिक सोडा से मिश्रण से बनेगा और काफ़ी झाग इसके अंदर बनेगा, जो कि मैं आपको लास्ट के अंदर दिखाऊंगा। और इसकी जो खुशबू है वो भी ऑटोमेटिक बनेगी, हमें खुशबू इसके अंदर ऐड करने की ज़रूरत यहाँ पर नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं कि कढ़ाई किस प्रकार से उफान पे आई थी। तो यहाँ पर आप इसके अंदर फिर दोबारा जो जितना भी ऑयल डला है आपके पास वो पूरा इसके अंदर डाल सकते हैं और इसको पूरा आपको ध्यान से मिश्रण करना है धीरे धीरे डाल के, ताकि आपका जो मटेरियल है, आपका जो माल है वो बाहर ना आए। तो आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से ये कढ़ाई है हमारी पूरी फूल चुकी है, इसके अंदर का जो माल है पूरा फूल चुका है। तो इसको इस प्रकार से हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर इसको नॉर्मल जो हमारा आंच है उस पर हम पकाते रहेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों मैं वीडियो को थोड़ा कर रहा हूँ फास्ट क्योंकि इसके अंदर लगने वाला है थोड़ा टाइम। तो यहाँ पर दोस्तों आपको थोड़ा सा इसको प्रॉपरली है वो मिक्स करते रहना होगा और आपको जो इसका आंच है उसका भी पूरा ध्यान रखना होगा ताकि ये हीट ज़्यादा ना हो। तो इसको आप प्रॉपरली मिक्स करते रहें और इसके अंदर थोड़ा टाइम लगेगा तो आपको घबराना नहीं है।
और इसके अंदर अगर आपको लगता है कि ज़्यादा ये टाइट हो रहा है या फिर ये ज़्यादा लूज़ है तो उसके हिसाब से आप उतनी देर तक इसको पका सकते हैं। अगर आपको लग रहा है कि ज़्यादा टाइट हो रहा है तो आप इसको निकाल सकते हैं बाहर, और अगर आपको लगता है कि अभी तक ये बहुत ज़्यादा लूज़ है तो उसको आप थोड़ी देर और पका सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कैसे इसके अंदर बबल्स बन रहे हैं, क्योंकि ये अभी बहुत हीट है और ये काफ़ी अच्छा इसका जो कलर है वो हो गया है अभी, और ये लगभग अभी पक चुका है। तो हम इसको थोड़ी देर में ही बाहर निकाल लेंगे और इसको जमने के लिए हमें कम से कम चौबीस घंटे तक छोड़ना होगा। लेकिन मैं इसको यहाँ पर कोशिश करूँगा कि कम से कम पंद्रह बीस घंटे तो छोड़ें और आगे फिर हम इसको बाहर निकाल के काट के इसको यूज़ करके यहाँ पर देखेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये नीचे पूरा है वो सेट हो गया है, अपनी जो फॉर्म थी उसके अंदर आ गया है और ये अब पक कर रेडी हो गया है। तो अब हम गैस को कर देंगे बंद और उसके बाद में इसको हम इस जो हमारे पास एक टीन का बॉक्स है, डिब्बा है, इसके अंदर हम निकाल लेंगे और इसको जमने के लिए फिर हम थोड़े टाइम के लिए इसको करीब हमें चौबीस घंटे छोड़ना होता है, तो हम इसको उतनी देर तक छोड़ देंगे और उसके बाद में इसका हम यूज़ करके देखेंगे। तो इस तरीके से आपको थोड़ी सावधानी से इसको निकाल लेना है। तो बड़ी आसानी से ये बाहर निकल जाएगा, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। और ये इसके फर्मे होते हैं, वो इसको जमाने के लिए वो फर्मे आपको बनवाने पड़ते हैं और इसकी जो कढ़ाई आती है वो भी आपको बनवानी पड़ती है। तो दोस्तों इस बिज़नेस को करने के लिए अगर इन्वेस्टमेंट की बात करें तो अराउंड मान के चलो आप पाँच लाख रुपए से ये बिज़नेस स्टार्ट हो सकता है। अगर आप चाहें कि बड़े लेवल पे थोड़ा स्टार्ट करना चाहें तो आपके यहाँ पर दस लाख रुपए तक की इन्वेस्टमेंट हो जाती है। अगर आप पाँच लाख रुपए में स्टार्ट करते हैं तो ठीक ठाक आपका बिजनेस है वो चल जाता है, क्योंकि आपको यहाँ पर जो कढ़ाई वगैरह होती है सेटअप लगाने के लिए अराउंड आपके दो लाख रुपए तक लग जाते हैं। उसके बाद में आपके लाख रुपए तक का यहाँ पर स्टॉक चाहिए होता है मटेरियल का, और उसके बाद में रेडी साबुन का आपके पास लाख रुपए का स्टॉक रहेगा और एक से दो लाख रुपए की आपकी जो मार्केट में है क्रेडिट है वो चलेगी, यानी उधार आपकी है वो चलेगी। तो इस प्रकार से आप पाँच लाख रुपए के सेटअप के अंदर स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आप बिल्कुल छोटे स्तर पे करना चाहें तो भी आप इसको कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पर आपको सिर्फ मटेरियल की प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि थोड़ी क्वांटिटी के अंदर आपको मटेरियल है वो बहुत ही कम मिलेगा इंडिया के अंदर, क्योंकि यहाँ पर जो है इनकी जो स्टैंडर्ड पैकिंग होती है ड्रम के अंदर उसी में ये डील होता है, तो ये कम क्वांटिटी के अंदर मिलना मुश्किल होता है। तो इसी का सोल्यूशन हमने निकाला था कि किट हम आपको प्रोवाइड करवा दें, जिससे कि आप पाँच सात किलो साबुन है वो बना के घर पे चेक कर सकें कि आप बना पाते हैं कि नहीं। उसके बाद में आप इस बिजनेस का पूरा जो स्टार्टअप है वो कर सकते हैं।
क्योंकि ये बिजनेस आप गाँव के अंदर, शहर के अंदर कहीं पर भी स्टार्ट कर सकते हैं। हर घर में इसकी डिमांड है, आपको बेचने भी नहीं जाना पड़ेगा, आपके घर से ये लोग साबुन ले जाएंगे। और अगर उनको पता चल गया कि आप खुद बनाते हैं तो लोग क्रेजी हो जाते हैं लेने के लिए कोई प्रोडक्ट की, यार पता नहीं वो किस तरीके से बनाता है, कैसा बनाता है, चलो यूज करके देखते हैं, लेके आते हैं। तो दोस्तों अभी ये हमने इसको निकाल लिया है हमारे टीन वाले बॉक्स के अंदर और अब हम इसको छोड़ने वाले हैं एक दिन के लिए। तो मैं इसको रात भर पूरी, अभी हमारा जो हाफ डे है वो तो निकल गया, लेकिन इसको मैं रात भर और इसको रखूँगा और फिर इसके बाद में हम इसका जो है बाहर निकाल के देखेंगे कि हमारी क्वालिटी कैसी बनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये हमारे इस टीन वाले डिब्बे के अंदर निकालने के बाद में ऐसा हमें दिखाई दे रहा है। तो कुछ लोग कहेंगे ये तो हलवा बना दिया, लेकिन ये बनता इसी तरीके से है और यही इसका फॉर्मुलेशन होता है बनाने का। तो दोस्तों यहाँ पर हमें रखे हुए इसको एक दिन हो गया है, मॉर्निंग हो गई है दूसरी। तो ये आप ऊपर से देख सकते हैं कि ये कैसा बना है। तो ये जम गया है पूरा और इसको हम अभी बाहर निकालेंगे और उसके बाद में इसको हम छोटे-छोटे पीस के अंदर काटेंगे और इसका यूज़ करके देखेंगे। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं फटाक से बाहर। पूरा सेट हो गया ये डिब्बे के अंदर, काफ़ी ज़्यादा टाइट है ये, तो कोई दिक्कत नहीं है, हम निकाल लेंगे इसको बाहर। और ये भी बाहर आना स्टार्ट हो गया है, क्योंकि हमारा टीन है वो थोड़ा सा ही इससे फील हुआ था, बाकी का खाली रह गया, उसी वजह से ये बाहर है वो धीरे आ रहा है, क्योंकि टीन ज़्यादा बड़ा हो गया और इसका साबुन का वेट कम है। तो ये आप देख सकते हैं दोस्तों कितनी अच्छी क्वालिटी बनी है, बिल्कुल ये फैक्ट्री वाली क्वालिटी हमने यहाँ पर बना दी है। तो यहाँ पर आप ये चेक कर सकते हैं और अभी इसको बाहर निकाल के आप हैंड टू हैंड काट सकते हैं। अगर आप इसको थोड़ा और अच्छे से मतलब काटना चाहें कि क्वालिटी थोड़ी, फिनिशिंग थोड़ी और अच्छी आए, तो इसको आप यहाँ पर एक दिन और छोड़ दीजिए, क्योंकि इसके बाहर का जो भी है और जितना भी ये थोड़ा बहुत सूखा नहीं है तो ये जमा नहीं है वो उसका जम जाएगा। क्योंकि ये अभी भी मुझे थोड़ा थोड़ा गर्म लग रहा है, क्योंकि यह भी पूरा इसका जो पूरी रासायनिक क्रिया है वो पूरी हुई नहीं है। तो इसको हम एक वायर की सहायता से काटेंगे, तो आप कोई भी वायर है उससे काट सकते हैं। तो ये मैंने यहाँ पर जो बाइक का हमारा जो एक्सीलेटर होता है, जिसको हम रेस क्लच या फिर ब्रेक का जो हमारा वायर होता है, उस वायर से मैंने यहाँ पर एक वायर निकाल लिया है और उससे मैं इसको कट कर रहा हूँ। तो बड़ी आसानी से ये कट हो जाता है। तो मैं यहाँ पर प्रॉपरली कट नहीं कर पाऊँ हो सकता है, लेकिन मैं आपको बड़ा बड़ा जो यहाँ पर है एक आकार देके आपको बता दूंगा बट्टी का कि कैसा आकार बनेगा। तो सबसे पहले हम ऊपर का जो हमारा रफ हिस्सा है उसको हम अलग कर लेंगे ताकि शाइनिंग इसकी थोड़ी अच्छी आए।
काफ़ी भारी भी हो गया ये, अराउंड दस किलो के आसपास का ये हमारा बन गया पूरा। तो ये देखिए दोस्तों, इसकी शाइनिंग देखिए आप, कितनी अच्छी शाइनिंग आई है, जो कि हमने नॉर्मली घर पे थोड़ा सा ही बना लिया है। अगर आपको कम मात्रा के अंदर मटेरियल मिल रहा है तो आप थोड़े से भी स्टार्ट कर सकते हैं इसको, बीस पच्चीस हज़ार रुपये से भी स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई पुरानी कढ़ाई वगैरह पड़ी हो उससे भी आप इसको स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन कढ़ाई आपकी लोहे की होनी चाहिए। तो इसको हम काट लेंगे छोटे छोटे पीसेस के अंदर। तो यहाँ पर आपको एक पीस है वो करीब 250 ग्राम का यहाँ पर बनाना होता है, क्योंकि एक किलो पैकिंग होती है इनकी, जो उसके अंदर हमारे चार पीस मिलते हैं हमें मार्केट के अंदर। तो उसी प्रकार से आपको ये बनाना है। तो ये देखिए, हम इसको आड़ा और टेढ़ा दोनों तीनों तरीके से हम इसको काट लेंगे लंबाई चौड़ाई के अंदर, और इसका जो है एक स्टैंडर्ड साइज पीस होता है वो हम बना लेंगे। तो ये अब ये दोस्तों हमारा साबुन रेडी है। इसको आप सेल भी कर सकते हैं, घर पे भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्वालिटी मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ पर हमारा जो साबुन है वो रेडी हो चुका है। अब आप इसको थोड़े टाइम ऐसे काट के रखते हैं और जब ये थोड़ा सा एक दिन के बाद ये थोड़ा टाइट हो जाए और उसके बाद में इसको आप पैक कर सकते हैं ताकि आप इसमें चिपके नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बट्टी का साइज़ कितना अच्छा बना है और कितनी अच्छी हमारी जो साबुन की बट्टी है वो बनी है। तो चलिए दोस्तों, इसका हम यूज़ करके देखते हैं। ये है हमारे पास एक ख़राब सा पड़ा हुआ कपड़ा और इससे हम इसको वॉश करके देखेंगे कि इसकी फोमिंग वगैरह कैसी आती है, झाग वगैरह कैसे आते हैं। तो हम आ गए हैं हमारे नल के पास और यहाँ पर हम इसका यूज़ करेंगे। तो हम कपड़े को पहले भिगो लेते हैं और इसको हम इस पे लगाएंगे। तो अभी भी ये साबुन देखो दोस्तों मेरे हाथ को हीट कर रहा है, क्योंकि अभी ये पूरा जम के रेडी नहीं हुआ है, क्योंकि इसको दो दिन तक छोड़ना होता है और हमने यहाँ पर एक दिन इसको छोड़ा है। तो इस कपड़े पे बड़े ये सॉफ्टली से लग रहा है क्योंकि ये ऑयल से बना हुआ है और बहुत अच्छा ये मेल काटता है। तो यहाँ पर आप इसकी क्वालिटी है वो चेक कर सकते हैं। दोस्तों इस साबुन का एक ही खासियत है कि ये मेले से कितना भी गंदे से गंदा कपड़ा हो, कितना भी मेला क्यों ना हो, बड़ी आसानी से उसका मेल काट देता है, क्योंकि इसके अंदर ऑयल का और कास्टिक सोडा का बहुत पावर होता है। ये देखिए दोस्तों कितना मेल इसने निकाल दिया, ये देखिए बहुत मेल काटता है। ये देखो पूरा काला पानी निकल रहा है कपड़े से, तो ये पूरा मेल ये काट देगा कपड़े का। और इसकी खुशबू भी अच्छी आ रही है और फोमिंग भी अच्छी बन रही है। ये देखिए तो हमारा सुपर क्वालिटी का साबुन बना है, सेम टू सेम हमने फैक्ट्री वाला साबुन है वो घर पे आपको बना के दिखा दिया। दोस्तों वीडियो के आखिर में बोलूँगा कि एक लाइक तो बनता है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि किसी को अगर बिजनेस की ज़रूरत हो तो वो बिजनेस यहाँ से स्टार्ट कर सकता है। दोस्तों हमें कमेंट करके बताएं कि अगला वीडियो हम किस टॉपिक पे बनाएं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।